ओम श्यान्ती, आज है 16 फर्वरी 2021 की साकार मुरली, पहले सुनते हैं मुरली की मुख्य पोइंट्स, बाबा ने कहा, तुम्हारा कनेक्शन एक बाब से है, तुमने अपने जीवन की डोर उनसे बांधी है, उनसे ही तुमको बहुत सुख मिलता है, इसलिए एक से तोड निभा उस अल्पकाल की जीवन डोर से तो नीचे गिरते आए हो, अब तुम्हारी है यह रुहानी डोर, तुम्हें रुहानी बाब की श्रीमत पर ही चलना चाहिए, क्योंकि यह बाब 21 जन्मों के लिए गैरेंटी करते हैं, इस समय तुम्हारी कमाई कितनी जबरदस्त है, इसमें गफलत नहीं करने, प्रन्तु फिर भी माया गफलत कराती रहती है, फिर बाबा ने कहा, तुमने ही बुलाया है, हे अविनाशी सर्जन आओ, हमें इंजेक्शन लगाओ, इंजेक्शन लग रहा है, तुम सर्फ योग में रहो, तो सारे पाप भस्म हो जाएंगे, आधा बच्चे भक्ती करते करते ठक गए थे, अब बाप तुम्हारी सारी ठकान दूर करने आए है, तुमको खुश होना चाहिए, हम बेहद के बाप से फिर से अपना वर्सा ले रहे हैं, इस ग्यान को समझेंगे वही, जिनोंने कल्प पहले समझा था, तुमको समझने में भी ब बने कहा, मैं कल्प कल्प आकर तुमको मनुष्य से देवता बनाता हूँ, यह ज्यान यग्य रश्ता हूँ, इस यग्य से ही विनाश जुआला प्रज्वलित होनी है, पतित दुनिया का विनाश ना हो, तो पावन दुनिया कैसे बने, इस महा भारत लड़ाई से ही अग के गेट खुलेंगे, अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से, मुरली का सार, मीठे बच्चे, तुमने अपनी जीवन डोर एक बाप से बांधी है, तुम्हारा कनेक्शन एक से है, एक से ही तोड निभाना है, प्रशन, संगम युग पर आत्मा अपनी डोर परमात् के साथ जोडती है, इसकी रस्म अज्यान में किस रिती से चलती आ रही है, उत्तर, शाधी के समय इस्त्री का पलव पती के साथ बांधते है, इस्त्री समस्ती है, जीवन भर उनका ही साथी होकर रहना है, तुमने तो अब अपना पलव बाप के साथ जोड़ा है, तुम जानते हो हमारी परवरिश आधा कल्ब के लिए बाप दवारा होगी। गीत जीवन डोर तुम ही संग बांधी। ओम शान्ती। देखो गीत में कहते हैं जीवन डोर तुमसे बांधी। जैसे कोई कन्या है, वे अपने जीवन की डोर पती के साथ बांधती है, समझती है कि जीवन भर उनका ही साथी होकर रहना है, उनको ही परवरिश करनी है, ऐसे नहीं कि कन्या को उनकी परवरिश करनी है, नहीं, जीवन तक उनको अर्थात पती को परवरिश करनी है, तुम बच्चों ने भी जीवन डोर बांधी है, बेहद का बाप कहो, टीचर कहो, गुरु कहो, जो कहो, यह आत्माओं की जीवन की डोर परमात्मा की साथ बांधने की है वे है हद की स्थुल बात ये है सुक्षम बात कन्या के जीवन की डोर पती के साथ बांधी जाती है वे है उनके घर जाती है देखो हर एक बात समझने की बुद्धी चाहिए कलियुग में है सब आसुरी मत की बातें तुम जानते हो हमने जीवन की डोर एक से बांधी है तुम्हारा कनेक्शन एक से है एक से ही तोड निभाना है क्योंकि उनसे हमको बहुत अच्छा सुख मिलता है वे है तो हमको स्वर्ग का मालिक बनाता है तो ऐसे बाप की श्रीमत प उह ही श्रीमत लेती है आसुरी मत लेने से तो नीचे गिरे है अब रुहानी बाप की श्रीमत पर चलना चाहिए तुम जानते हो हम अपनी आत्मा की डोर परमात्मा के साथ बांधते है तो हमें उनसे 21 जन्म सदा सुख का वर्षा मिलता है उस अल्पकाल की जीवन डोर से त नीचे गिरते आई है यह 21 जन्मों के लिए गैरेंटी है तुम्हारी कमाई कितनी जबर्दस्त है इसमें गफलत नहीं करनी चाहिए माया गफलत बहुत कराती है इन लक्षमी नारेण ने जरूर कोई से जीवन डोर बांधी जिससे 21 जन्म का वर्षा मिला तुम आत्माओं क पर्मात्म से जीवन डोर बांधी जाती है कल्प कल्प उनकी तो गिंती नहीं बुद्धी में बैठता है हम शुबाबा के बने हैं उनसे जीवन डोर बांधी है हर एक बात बाप बैठ समझाते हैं तुम जानते हो कल्प पहले भी बांधी थी अब शुजयन्ती मनाते हैं प पता नहीं है शुव बाबा जो पतित पावन है वह जरूर संगम पर ही आएगा यह तुम जानते हो दुनिया नहीं जानती है इसलिए गाया हुआ है कोटों में कोव अर्थाद करोडों में कोई और उसमें भी कोई जानते है आदी सनातन देविदेवता धर्म प्रायलोप हो गया है और सब शास्र कहानिया आदी है यह धर्म है ही नहीं तो जाने कैसे अभी तुम जीवन की डोर बांध रहे हो आत्माओं की परमात्मा के साथ डोर जुटी हुई है इसमें शरीर की कोई बात नहीं है भल घर में बैठे रहो बुद्धी से याद करना है तुम आत्माओं की जीवन डोर बांधी हुई है पल्लव बांधते हैं न? वे स्थुल पल्लव यह है आत्माओं का परमात्मा के साथ योग भारत में श्योजियन्ती भी मनाते है प्रन्तु वे कब आये थे? यह किसको भी पता नहीं है क्रीष्न की ज्यनती कब, राम की ज्यनती कब है यह नहीं जानते बच्चे तुम त्रीमूर्ती श्युज्यनती अक्षर लिखते हो प्रन्तु इस समय तीन मूर्तियाँ तो है नहीं तुम कहेंगे श्युबाबा ब्रह्मा द्वाराश्रिष्टी रस्ते है तो ब्रह्मा साकार में जरूर चाहिए ना, बाकी विष्णू और शंकर इस समय कहा है, जो तुम त्री मूर्ती कहते हो, यहें बहुत समझने की बाते है, त्री मूर्ती का अर्थ ही, ब्रह्मा विष्णू शंकर है, ब्रह्मा दवरा सापना वे तो इस समय होती है विश्णु दवरा सत्युग में पालना होगी विनाश का कारिय अंत में होना है यह आदिसनातन देवी देवता धर्म भारत का ही है वे तो सब आते हैं धर्म सापन करने हर एक जानता है यह धर्म सापन किया और उनका समवत यह है फलाने टाइम फलाने धर्म सापन किया भारत का किसको पता नहीं है गीता जयनती शिव जयनती कब हुई किसको पता नहीं है क्रिश्न और राधे की आयू में दो-तिन वर्ष का फर्क होगा सत्युग में जरूर पहले क्रिश्न ने जनम लिया होगा फिर राधे ने प्रन्तु सत्युग कब था यह किसको पता नहीं है तुमको भी समझने में बहुत वर्ष लगे है तो दो दिन में कोई कहां तक समझेंगे बाप तो बहुत सहज बताते है वह है बेहद का बाप जरूर उनसे सबको वर्षा मिलना चाहिए न ओ गोड फादर कहे याद करते है लक्षमिनारेन का मंदिर है यह स्वर्ग में राज्ये करते थे प्रन्तु उनको यह वर्षा किस ने दिया जरूर स्वर्ग के रचईता ने दिया होगा प्रन्तु कब कैसे दिया यह कोई नहीं जानते है तुम बच्चे जानते हो जब सत्युग था और कोई धर्म नहीं था सत्युग में हम पवित्र थे कल युग में हम पतित है तो संगम पर ज्ञान दिया होगा सत्युग में नहीं वहा तो प्रालब्द है जरूर अगले जन्म में अर्थात पहले जन्म में ज्ञान लिया होगा तुम भी अब ले रहे हो। तुम जानती हो आदिसनातन देविदेवता धर्म की सापना बाप ही करेगा। कृष्ण तो सत्युग में था। उनको यह प्रालब्द कहां से मिली। लक्ष्मि नारण ही राधे कृष्ण थे। यह कोई नहीं जानते हैं। बाप कहते हैं जिनोंने कल्प पहले समझा था वही समझेंगे। यह सेपलिंग लगता है। मोस्ट स्वीटेस्ट जाड का कलम लग रहा है। तुम जानते हो आज से 5000 वर्ष पहले भी बाप ने आकर मनुष्य से देवता बनाया था। अभी तुम ट्रांसफर हो रहे हो। पहल ब्रह्मन बनना है। बाजोली खेलते हैं तो चोटी जरूर आएगी। बरोबर हम अभी ब्रह्मन बने हैं। यग्य में तो जरूर ब्रह्मन चाहिए। यह शिव वरुद्र का यग्य है। रुद्र ग्यान यग्य ही कहा जाता है। क्रिश्न ने यग्य नहीं रचा। इस र इनाश जुवाला प्रजोवलित होती है यह शुबाबा का यग्ये पतितों को पावन बनाने के लिए है रुद्र शुबाबा निराकार है वे यग्ये कैसे रचे जब तक मनुष्य तन में ना आये मनुष्य ही यग्ये रचते है सुख्ष्म वो मूल वतन में यह बातें होती नहीं बाप समझाते हैं यह संगम युग है जब लक्ष्मि नारेन का राज्य था तो सत्युग था अब फिर तुम यह बन रहे हो यह जीवन की डोर आत्माओं की परमात्मा की साथ है यह डोर क्यों बांधी है? सदा सुख का वर्सा पाने के लिए तुम जानते हो बेहद के बाप दवारा हम यह लक्ष्मि नारेन बनते हैं बाप ने समझाया है तुम सो देविदेवता धर्म के थे तुम्हारा राज्य था पीछे तुम पुनर जनम लेते लेते शत्रिय धर्म में आए सुर्यवंशी राजाई चली गई फिर चंद्रवंशी आए तुमको मालूम है हम यहे चक्र कैसे लगाते हैं इतने इतने जनम लिए भगवानु आज हे बच्चे तुम अपने जनमों को नहीं जानते हो मैं जानता हूं अब इस समय इस तन में दो मूर्ती है ब्रह्मा की आत्मा और श्यू परम आत्मा इस समय दो मूर्ती इकठी है ब्रह्मा और श्यू शंकर तो कभी पार्ट में आता नहीं बाकी विश्नु सत्युग में है अभी तुम ब्रह्मन सो देवता बनेंगे हमसो का अर्थ वासो में यह है उन्होंने कह दिया है आत्मसो परमात्मा परमात्मसो आत्मा कितना फर्क है रावन की आने से ही रावन की मत शुरू हो गई सत्युग में तो यह ग्यान ही प्रायलोप हो जाएगा यह सब हो ना ड्रामा में नूद है ना तब तो बाप आकर सापना करे, अभी है संगम, बाप कहते है, में कल्प कल्प, कल्प के संगम युग पर आकर, तुमको मनुष्य से देव्था बनाता हूँ, ज्यान यग्य रष्ता हूँ, बाकी जो है वे इस यग्य में स्वाहा हो जाने है यह विनाश ज्वाला इस यग्य से प्रजवलित होनी है पतित दुनिया का विनाश सो होना ही है नहीं तो पावन दुनिया कैसे हो तुम कहते भी हो हे पतित पावन आओ तो पतित दुनिया पावन दुनिया इकठी रहेगी क् पतित दुनिया का विनाश होगा इसमें तो खुश होना चाहिए माहा भारत की लड़ाई लगी थी जिससे स्वर्ग के गेट खुले कहते हैं यह वही माहा भारत लड़ाई है यह तो अच्छा है पतित दुनिया खत्म हो जाएगी पीस के लिए माथा मारने की दरकार क्या है तुमको जो अब तीसरा नेत्र मिला है वह कोई को नहीं है तुम बच्चों को खुश होना चाहिए हम बेहद के बाप से फिर से वर्षा ले रहे हैं बाबा हमने अनेक बार आप से वर्षा लिया है रावण ने फिर श्राप दिया यह बातें याद करना सहज है बाकी सब दंत कथाएं है तुमको इतना सहुकार बनाया फिर गरीब क्यों बने यह सब ड्रामा में नूंध है गाया भी जाता है ग्यान, भक्ती, विराग्य भक्ती से विराग्य तब हो जब ग्यान मिले तुमको ग्यान मिला तब भक्ती से विराग्य हुआ सारी पुरानी दुनिया से विराग्य यह तो कब्रिसान है चुरासी जर्म का चक्र लगाया है अभी घर चलना है मुझे याद करो तो मेरे पास चले आएंगे विकर्म विनाश हो जाएंगे और कोई उपाए नहीं योग अगनी से पाप भस्म होंगे गंगासनान से नहीं होंगे बाबा कहते हैं माया ने तुमको फूल मुर्ख बना दिया है अप्रेल फूल कहते हैं न अभी मैं तुमको लक्ष्मि नारेण जैसा बनाने आया हूँ चित्र तो बहुत अच्छे है आज हम क्या है कल हम क्या होंगे प्रन्तु माया कम नहीं है माया डोर बांधने नहीं देती खीचा तान होती है हम बाबा को याद करते हैं फिर पता नहीं क्या होता है भूल जाते हैं इसमें मेहनत है इसलिए भारत का प्राचीन योग मशहूर है उन्हों को वर्सा किस ने दिया ये कोई समझ से नहीं है बाब कहते हैं बच्चो मैं तुमको फिर से वर्सा देने आया हूँ ये तो बाब का काम है इस समय सब नरकवासी है तुम खुश हो रहे हो यहां कोई आते हैं समझ से हैं तो खुशी होती हैं बरोबर ठीक है 84 जनमों का हिसाब है बाप से वर्सा लेना है बाप जानते हैं आधा कल्प भक्ती करके तुम ठक गए हो, मीठे बच्चे बाप तुम्हारी सब ठक दूर करेंगे, अब भक्ती अंधियारा मार्ग पूरा होता है, कहां यह दुख धाम, कहां वह सुख धाम, मैं दुख धाम को सुख धाम बनाने कल्प के संगम पर आता बाप बेहद का वर्षा देने वाला है, एक की ही महिमा है, शुबाबा नहीं होता, तो तुमको पावन कौन बनाता, ड्रामा में सारी नूद है, कल्प कल्प तुम मुझे पुकारते हो, कि हे पतित पावन आओ, शिव की जयनती है, कहते हैं ब्रहमा ने स्वर्ग की सापना क फिर शिव ने क्या किया, जो शिव जयनती मनाते हैं, कुछ भी समझ से नहीं है, तुम्हारी बुद्धी में ग्यान एकदम बैठ जाना चाहिए, डोर एक के साथ बांधी है, तो फिर और कोई के साथ नहीं बांधो, नहीं तो गिर पड़ेंगे, पारलोकिक बाप मोस्ट सि अरोपलेन में घूमते हैं, यह बेहद का बाप कहते हैं, मैं पतित दुनिया, पतित शरीर में बच्चों की सेवा के लिए आया हूँ, तुमने बुलाया है, हे अविनाशी सर्जन, आओ, आकर हमें इंजेक्षन लगाओ, इंजेक्षन लग रहा है, बाप कहते हैं, योग ल जनमों का दुख हरता, 21 जनमों का सुख करता, अच्छा, मीठे मीठे, सिकी लधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को नमस्ते, रुहानी बच्चों की, रुहानी बाप दादा को नमस्से, नमस्से, गुड मॉर्निंग, धार्णा के लिए मुख्ये सार, पहली पोइंट, अपने बुद्धी की रुहानी दोर एक बाप के साथ बांधनी है, एक की ही श्रीमत पर चलना है, दूसरी पोइंट, हम मोस्ट स्वीटेस्ट जाड का कलम लगा रहे हैं, इसलिए पह पहले स्वियम को बहुत, बहुत स्वीट बनाना है, याद की यत्रा में तत पर रहे, विकर्म विनाश करने हैं, फर्दान, सर्व खजानों को विश्व कल्यान प्रती यूज करने वाले सिध्धी स्वरूप भव, जैसे अपने हद की प्रवरिती में, अपने हद के स्वभाव संस्कारों की प्रवरिती में बहुत समय लगा देते हो, लेकिन अपनी अपनी प्रवरिती से परे अर्थात उप्राम रहो, और हर संकल्प, बोल, कर्म और संबंद संपर्क में बेलेंस रखो, तो सर्व खजानों की एकोनोमी दवरा, कम खर्च, बाला नशीन बन जाएंगे, अभी समय रूपी खजाना, एनरजी का खजाना, और सुल खजाने में कम खर्च, बाला नशीन बनो, इन्हें स्विम के बजाए, विश्व कल्यान प्रती यूज करो, तो सिध्धी स्वरूप बन जाएंगे, स्लोगन, एक की लगन में सदा मगन रहो, तो निर्विग्न बन जाएंगे, अच्छा, ओम शान्ती, आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने, उसके लिए उपर दिये गए बोक्स को टच करें,